Hello everyone, my name is Chhal Singh Bhati, physics faculty in Resonance Kota. तो अपना जो टॉपिक चल रहा है वो है ट्रिग्नोमेट्री, जो कि मैथमेटिकल टूल का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका एक लेक्चर इससे पहले जो है उसकी बेसिक ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस के बारे में बात कर चुके हैं। इस लेक्चर में जो है अपन पर्टिकुलर ट्रिग्नोमेट्री किसी पर्टिकुलर एंगल पे उन रेशियोज की वैल्यू क्या होगी, है ना, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं और पर्टिकुलर किसी भी एंगल पे, है ना, जो कि इंपॉर्टेंट एंगल्स है उस पर मैं उस फंक्शन की वैल्यू कैसे निकालूंगा, उसके रूल्स क्या है, वो सारी बातें डिटेल में इस लेक्चर में अपन करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अपन लेते हैं कुछ जनरल ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूलाज। ठीक है, चलिए बात करते हैं जनरल ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूलाज। चलिए, हाँ, तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं जो अपन को पता होना चाहिए या फिर ट्रिग्नोमेट्री में आपके यूज आएंगे, है ना, तो उनको अपन को लर्न करना पड़ेगा। कौन कौन से हैं वो, पहला फॉर्मूला बात कर रहे हैं, sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। ये एंगल जो है अंदर थीटा वो सेम होना चाहिए, तो साइन का स्क्वायर उस एंगल के लिए और कॉस का स्क्वायर उस पर्टिकुलर एंगल के लिए, दोनों एंगल सेम है, तो साइन का स्क्वायर प्लस कॉस का स्क्वायर जो हमेशा आपको वैल्यू वन देगा। ठीक है, ये एक रिलेशन है। Second, one plus tan square theta equal to जो होता है वो होता है cot square theta, sorry sec square theta. क्या होता है, sec square theta, sec square theta. Sine square theta plus cos square theta जो है वो आपका वन होता है। One plus tan square theta equal to sec square theta होता है। थर्ड एक इंपॉर्टेंट रिलेशन है वो है one plus cot square theta equal to होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो तीन जो है वो इंपॉर्टेंट रिलेशन है साइन और कॉस में, टेन और सेक में, और कॉट और कॉसेक में, ये सिंपल सा रिलेशन। ठीक है, अगर आपको याद हो तो इससे लास्ट वाले लेक्चर में मैंने क्वेश्चन लिया था जिसमें मैंने साइन की एक वैल्यू दी थी और उसके लिए आपको कॉस की वैल्यू निकालनी थी और टेन की वैल्यू भी निकालनी थी। आपको याद दिलाता हूं क्या था वो क्वेश्चन। एग्जाम्पल लिया था अपन ने कि अगर साइन की वैल्यू, साइन थीटा की वैल्यू टू बाय थ्री है तो टेन की और कॉट की वैल्यू अपन ने पूछी थी, है ना। तो साइन अगर पता है तो है ना, कॉस अपन इस रिलेशन की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। इस ये जो फर्स्ट रिलेशन पढ़ा अपन ने इसकी हेल्प से भी अपन निकाल सकते हैं, अगर वैसा नहीं है ना। इसको करने का तरीका मैंने बता दिया था, ठीक है ना। ये आपका जो है वो पी बाय एच है, उससे अपने बी निकाला था अपने पाइथागोरस की हेल्प से, और उससे फिर अपना बी बाय एच करके कॉन्स्टेंट निकल गया था। इसकी हेल्प से कैसे निकाल सकते हैं, इसको इजीली निकाल सकते हैं। अगर ये रिलेशन लिखे अपन क्या है, sine square theta plus cos square theta equal to है वन, तो कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी? कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा one minus sine square theta. तो कॉस थीटा क्या हो गया? कॉस थीटा हो गया मेरा under root of one minus sine square theta. Sine की वैल्यू अपन को पता है टू बाई थ्री, इसका स्क्वायर करना है, साइन स्क्वायर थीटा है ना, तो ये साइन स्क्वायर थीटा मतलब क्या? Sine theta sine sine theta है, इसका स्क्वायर करते हैं। तो सॉल्व किया इसको, तो कॉस थीटा इक्वल टू आ जाएगा one minus sine square theta, sine की वैल्यू थी टू बाई थ्री, तो टू का स्क्वायर फोर माइनस थ्री का square nine, under root of nine minus four by nine कितना हो गया? Under root five by three. ये कॉस थीटा की वैल्यू आ गई। और आपको याद करो कि बेस आपका रूट फाइव ही आया था, तो बेस अपॉन हाइपोटेनस है कॉस थीटा, और बेस आपका अपने पाइथागोरस से निकाला तो रूट फाइव आया था और हाइपोटेनस यहाँ पे थ्री है, तो यही वैल्यू आई थी। तो इसकी हेल्प से भी अपन ये चीज निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन तो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ही जिनको अपन ट्रिग्नोमेट्री के थ्री आइडेंटिटीज बोल, है ना, वो बोल सकते हैं, फॉर्मूलाज भी बोल सकते हैं। इसके अलावा भी और भी फॉर्मूलाज हैं जो मैं आपको आगे बताता जाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली मैं एक ट्रिग्नोमेट्री जो जनरल टेबल है जिसमें कुछ पर्टिकुलर एंगल्स है, जो स्टैंडर्ड एंगल्स है, जिनकी वैल्यू अपन को याद होनी ही चाहिए। बाकी एंगल्स भी अपन निकाल सकते हैं, पर ये कुछ पर्टिकुलर एंगल्स है जिनकी वैल्यू अपन को लर्न होनी चाहिए। ये टेबल अपन को लर्न होनी चाहिए ताकि अपन को बार बार टेबल बनानी नहीं पड़े। क्वेश्चन जैसे आएगा कि क्वेश्चन में मेनली जो एंगल्स आते हैं वो इस टेबल में से एंगल आते हैं, ये स्टैंडर्ड एंगल्स होते हैं। इनकी वैल्यू पर्टिकुलर सिक्स जो फंक्शन अपन पढ़े हैं उन सबकी वैल्यूज इस पर्टिकुलर एंगल के लिए याद होनी चाहिए। वो टेबल कैसे बनानी है उसका भी शॉर्टकट है, है ना, या फिर उसका एक मेथड है वो आपको मैं बता देता हूँ, फिर धीरे धीरे आप यूज करते करते आपको याद हो जाएगी। इसके लिए कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे आपको एंगल लिखना है। पहले अपन लिख लेते हैं यहाँ पे सारे रेशियोज। तो यहाँ पे लेते हैं sine theta, cos theta, tan theta, sec theta, cosec theta और sine cos tan cot, cot और कॉस, कॉट थीटा और सेक थीटा और कॉसेक थीटा। ये छह के छह मैंने जो है वो आपके ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ले लिए। अब इनके जो है अपन यहाँ पे पर्टिकुलर एंगल्स लेते हैं। चलो, हम्म। पहला एंगल लेंगे जीरो डिग्री, फिर thirty degree, forty five degree, sixty degree और नाइन्टी डिग्री। ये जो है पांच एक स्टैंडर्ड एंगल्स है जिनकी वैल्यू तो पता होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन में यही आते हैं। इसके अलावा अगर कुछ आ गया तो अपन निकालने का मेथड सीखेंगे, पर ये तो याद होनी चाहिए। अब देखो, सिर्फ हमको अगर साइन का पता है तो अपन बाकी सब कुछ निकाल सकते हैं। कैसे?
देखिए साइन के लिए पहले क्या करेंगे, तो मैंने ले लिया जैसे आ, वन जो है साइन जीरो पे जीरो वैल्यू होती है, पहले दिया जीरो डिग्री पे साइन की वैल्यू जीरो होती है, साइन की वैल्यू जीरो डिग्री पे जीरो होती है। अब मैंने क्या किया, वन के फोर पार्ट कर दिए, क्या हो गया मैंने, वन जो होता है उसके फोर पार्ट कर दिए, तो एक पार्ट हो जाएगा इसका वन बाय फोर, एक हो जाएगा वन बाय टू, एक हो जाएगा थ्री बाय फोर और वन। वन के मतलब one by four, one by four, one by four add करते जाऊँ तो one by four, one by four add के one by two, three by four और वन, चार पार्ट में इस तरीके से वन को वन लिख सकते हैं। इन सबका रूट ले लेते हैं, under root, under root, under root, under root. अब जो वैल्यू निकल के आएगी उससे साइन के टेबल फिल हो जाएगी। साइन जीरो पे जीरो होता है, साइन थर्टी डिग्री पे one by root four, one by root four मतलब वन बाय टू हो गया, रूट फोर टू होता है। साइन फोर्टी फाइव पे रूट वन बाय फोर मतलब रूट वन का रूट वन ही होता है, तो वन बाय रूट टू हो जाएगा। साइन सिक्सटी डिग्री पे होता है रूट थ्री बाय टू, क्यों थ्री के ऊपर रूट रहेगा, अंडर रूट फोर अपना टू हो जाता है। Under root one ninety degree पे अंडर रूट वन वन हो जाता है। तो इस साइन के particular वैल्यू वैल्यू आ गई। साइन थीटा की वैल्यू अगर जीरो डिग्री है तो साइन जीरो देगा वैल्यू, थीटा अगर थर्टी डिग्री है तो साइन की वैल्यू वन बाय टू देगा। थीटा अगर ये जो आपका है ना फोर्टी फाइव डालोगे तो साइन आपको one by root two value देगा। थीटा अगर आप सिक्सटी डिग्री डालोगे तो साइन की value root three by two हो जाएगी। और थीटा अगर यहाँ पे नाइन्टी डिग्री हुआ, साइन नाइन्टी डिग्री, उसकी वैल्यू हमेशा वन होती है। तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू जो है वो आपकी वन होती है, वन से बड़ा कभी साइन वैल्यू देता ही नहीं है। तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू होती है नाइन्टी डिग्री पे और जीरो होती है इसकी जीरो डिग्री पे ही होती है। साइन की अगर आपने टेबल लिख ली तो कॉस के लिए क्या करना पड़ेगा, उसको आपको रिवर्स करके लिखना पड़ेगा। मतलब यही जो टेबल चल रही है इसी को उल्टा करके यहां लिख दो, तो वन जो है यहां का यहां पे आ जाएगा, ये रूट थ्री बाई टू इधर आ गया, वन बाई रूट टू इस तरफ, ये वाला पार्ट इधर, जीरो जो यहाँ पे फर्स्ट में था वो लास्ट में आ जाएगा, उल्टा करके अपन ने लिख दिया इसको रिवर्स, ठीक है। कॉस जीरो पे वन होता है और नाइन्टी डिग्री पे जीरो होता है साइन का उल्टा, ठीक है। और इस तरीके से हमारे फोर्टी फाइव पे दोनों की वैल्यू सेम होती है, कॉस फोर्टी फाइव और sine forty five one by root two, one by root two value देते हैं, ठीक है। टेन थीटा की बात करें, टेन थीटा जो आता था वो आता था साइन थीटा और कॉस थीटा के रेशियो से। Sine theta upon cos theta tan theta होता था, ये मैंने फॉर्मूला में लिखवाया है। साइन को और कॉस को दोनों को डिवाइड कर दो, टेन थीटा मिल जाएगा। तो जीरो है, ये वन है, जीरो अपॉन वन, ऊपर जीरो है नीचे कुछ भी हो, जीरो अपॉन वन जीरो होता है। वन बाय टू और रूट थ्री बाय टू, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा वन बाय रूट थ्री। ये दोनों वैल्यू तो सेम ही है, one by root two divide by one by root two, same value को डिवाइड करोगे तो वन ही आएगा।
रूट थ्री बाई टू और वन बाई टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, root three by one, root three आ गया। वन बाई जीरो डिवाइड में जीरो आ गया, वन बाई जीरो इन्फाइनाइट होता है, क्या होता है? Infinity not defined, infinity symbol ऐसे लिख देता हूं, नॉट डिफाइंड या फिर इनफाइनाइट। जीरो अपॉन वन जीरो होता है, वन अपॉन जीरो इन्फिनिटी होता है, नॉट डिफाइंड। कॉट थीटा निकालना है, कॉट थीटा के लिए इसकी वैल्यू को उल्टा करके लिख दो। जैसे साइन निकाला था, कॉस के लिए उल्टा करके लिख दिया था, वैसे ही टेन निकाला उल्टा करके लिख देते हैं। इनफाइनाइट इस तरफ आ गया, रूट थ्री इस तरफ आ गया, वन इधर आ गया, ये वन बाई रूट थ्री इधर आ गया, और जीरो जो स्टार्टिंग में था उधर लास्ट में आ गया। ये यहाँ तक कंप्लीट हो गई। सेक थीटा के लिए मुझे लिखना पड़ेगा, सेक थीटा जो होता है होता है one upon cos theta, trigonometry में लिखा था। कॉस थीटा का रेसिप्रोकल उल्टा करके लिखेंगे। कॉस थीटा यहाँ पे वन है तो one divide by cos theta, तो वन बाय वन वन ही रहेगा। One by root three by two तो उल्टी हो जाएगी वैल्यू, तो ये जाएगा टू बाई रूट थ्री। यहाँ वन बाई रूट टू है तो root two by one, one by two है तो टू बाई वन, जीरो है तो one by zero, infinity not defined. One divide by zero रखोगे तो नॉट डिफाइंड आ जाएगा। ये जो वैल्यूज है इसको वन डिवाइड बाय लिखा है तो ये उल्टी हो गई। उल्टी मतलब कैसे, वन बाय वन, उल्टा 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 उल्टा, वन के अंदर ये नीचे डिवाइड। कॉसेक निकालना है, आराम से निकाल सकते हैं। इसकी वैल्यू को फिर से उल्टा करके लिखो, इनफाइनाइट इधर आया, ये इनफाइनाइट आ गया, two root two, two by root three और वन। ये अपन ऐसा भी निकाल सकते हैं। और ये जो होता है वैसे वन अपॉन साइन भी होता है, तो साइन के से भी निकाल सकते हैं। वन अपॉन जीरो इनफाइनाइट, उल्टा किया वन अपॉन टू से टू आ गया, वन बाई रूट टू से रूट टू आ गया, रूट थ्री बाई टू से टू बाई रूट थ्री आ गया, वन अपॉन वन से वन आ गया, ऐसे भी निकाल सकते हैं। ठीक है, ये टेबल अपन को लर्न होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है। इन सब की इन पर्टिकुलर एंगल पे वैल्यू आपको लर्न होनी चाहिए, ताकि जब भी डायरेक्ट क्वेश्चन आए तो अपन वैल्यू पुट कर सके, बार बार टेबल बनानी नहीं पड़े। अगर आपको पूछ लिया कि कॉट 45 की वैल्यू क्या है, अपन याद ही नहीं, अपन टेबल बना रहे हैं, टाइम बहुत वेस्ट होगा, इसलिए इस टेबल को अपन को धीरे धीरे लर्न करना पड़ेगा। ऐसे तो आपको बार बार यूज करोगे तो लर्न हो ही जाती है, फिर भी इसको एक बार तो अच्छे से लर्न करें ही करें, फिर तो धीरे धीरे अप्लाई करते करते फॉर्मुलेज याद हो जाते हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो जाएंगे सर। ठीक है, अगर मैं ये बात करें sine square theta plus cos square theta जो है वो वन होता है, तो कोई भी एंगल लेते हैं, जैसे मैंने बोल दिया थर्टी डिग्री एंगल ले लिया है ना, तो sine square thirty degree plus cos square thirty degree जो है वो आपका वन आता है कि नहीं आता निकाल के देखते हैं। ठीक है, तो sine square thirty degree value कितनी होगी, साइन स्क्वायर थर्टी डिग्री वैल्यू होती है वन बाई टू होती है तो वन बाई टू का स्क्वायर के ऊपर स्क्वायर लगा तो वन बाई फोर हो गया, प्लस कॉस थर्टी की वैल्यू, कॉस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, इसका स्क्वायर करोगे तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और टू का square four, one by four और रूट थ्री बाई फोर सही है, ऐड करने पे वन आ रहा है, मतलब ये रिलेशन बिल्कुल सही है। ऐसे तीनों रिलेशन को आप चेक कर सकते हो particular एंगल के लिए, ठीक है, ओके। इसके अलावा कुछ और फॉर्मुलेज भी हैं जो हमको पता होने चाहिए, उसकी और बात करते हैं। तो जो मैंने तीन फॉर्मूले लिखे थे, इसके अलावा कुछ और फॉर्मूले, जैसे एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला नंबर फोर लिख रहा हूँ क्योंकि तीन मैंने पहले लिख चुका हूँ। Formula number four, sine A plus B या फिर ए माइनस बी भी हो सकता है, यहाँ पे प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, चलो माइनस भी लिख देता हूँ, प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है। चलो फॉर्मूला क्या होता है इसका? फॉर्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B. अब यहाँ पे अगर साइन ए प्लस बी है तो यहाँ प्लस आ जाएगा, माइनस है तो यहाँ माइनस आ जाएगा, तो मैं दोनों चीज लिख देता हूँ, एक ही फॉर्मूला है, बस प्लस माइनस का फर्क है। अंदर प्लस आएगा तो यहाँ प्लस आ जाएगा, माइनस आएगा तो माइनस आ जाएगा। ए और बी कुछ दो एंगल्स है, यहाँ ये एंगल कुछ भी हो सकता है, ये एंगल कुछ भी हो सकता है, है ना, दोनों का सम साइन ए प्लस बी जो है वो इस फॉर्मूले से भी सॉल्व कर सकते हैं। ये particular जो है वो वाला अपना कुछ एक स्टैंडर्ड एंगल है, वो भी उसको निकालने के लिए हेल्प करेगा, जो मैं एक साइन के लिए और कॉस के लिए आपको निकाल के बता दूंगा। ऐसे ही फॉर्मूला कॉस के लिए होता है कॉस ए प्लस बी या फिर माइनस बी, क्या होता है फॉर्मूला कॉस के अंदर साथ में आता है कॉस ए कॉस बी, अगर यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस आएगा और यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस आएगा। जैसे जो साइन मैंने यहाँ लिखा इसका उल्टा लिखा है, यहाँ मैंने लिखा प्लस माइनस, यहाँ लिखा माइनस प्लस, जो यहाँ पे आएगा उसको उल्टा साइन आएगा कॉस के अंदर। Cos A cos B minus sine A sine B, ये हो गया। कॉस के अंदर दोनों कॉस को साथ में, साइन साइन साथ में, उसमें साइन कॉस कॉस साइन, ठीक है, ये सही। ये, ये कहाँ काम आएगा आपका, तो काम कहाँ आएगा बता रहा हूँ। एक फॉर्मूला और देख लेते हैं, टेन का भी, टेन ए प्लस बी और ए माइनस बी का, वो क्या हो जाएगा tan A plus tan B one minus tan A tan B, one minus tan A tan B, ठीक है। अगर यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस आएगा, माइनस है तो यहाँ माइनस आ जाएगा, और इसका उल्टा लिख देता हूँ, tan A, A plus B है तो यहाँ पे tan A plus tan B आ जाएगा, माइनस है तो यहाँ माइनस आ जाएगा और यहाँ पे उल्टा आ जाएगा, प्लस है तो माइनस, माइनस तो प्लस आ जाएगा, ठीक है। ये जो तीनों फॉर्मूले हैं उससे अपन कोई भी वैल्यूज निकाल सकते हैं किसी भी वैल्यूज की। पर जैसे मैंने बोला कि एक एंगल है जो कि है, मुझे निकालना है साइन 75 डिग्री, क्या निकालना है, साइन 75 की वैल्यू क्या है, या फिर कॉस 75 क्या है, या फिर टेन 75 क्या है, है ना, उसकी वैल्यू अभी इस टेबल में नहीं है।
सेवेंटी फाइव नहीं दिया हुआ यहाँ पे, है ना, और निकालना मुझे सेवेंटी फाइव है, तो कैसे निकालें? तो अपन पहले देखेंगे ये सेवेंटी फाइव जो है उसको मैं दो पार्ट में ब्रेक कर सकता हूँ क्या, ए और बी में। और ब्रेक करने के बाद जो ब्रेक किए हैं दो एंगल्स, अब ऐसे ब्रेक तो मैं सेवेंटी और फाइव भी कर सकता हूँ, एक सेवेंटी हो गया फाइव हो गया, पर ऐसा नहीं करना ब्रेक। ब्रेक जो करना है वो कुछ ऐसे दो एंगल्स में करना है, ये ए और बी की वैल्यू जो है वो इस टेबल से आनी चाहिए। इस टेबल में जो एंगल यूज लिया जीरो, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी और नाइन्टी, इनमें से कुछ हो ताकि मुझे उसकी वैल्यू पता हो। अब यहाँ पे मुझे साइन ए रखना है, बी रखना है, ये रखना है, तो अगर मुझे ए पता होगा, साइन ए की वैल्यू इस particular पता होगी, बी की वैल्यू पता होगी, तो निकाल पाऊंगा, है ना। तो ये सेवेंटी फाइव को अपन दो ऐसे एंगल में ब्रेक करें ताकि उसकी टेबल मुझे उस, अ, उसकी एंग-, अ, वैल्यू मुझे इस टेबल से मिल जाए। जैसे इसको मैं ये भी लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, sine forty five plus thirty degree, forty five thirty seventy five होता है, और फोर्टी और थर्टी दोनों इस टेबल से अपन को मिल सकते हैं। तो मैं अगर इसकी वैल्यूज निकालूं, ये फॉर्मूला यूज कर लूं, कौन सा वाला, ये वाला, तो अभी मैं काम मेरा हो जाएगा और मैं वैल्यू निकाल सकता हूं। चलो निकाल के बताते हैं, आप भी ट्राई करें। साइन ए, ए की वैल्यू कितनी है, तो ये अपना ए हो गया, ये अपना बी हो गया। जहां भी ए है अपन फोर्टी फाइव रख देंगे, जहां पे बी अपन थर्टी रख देते हैं। तो sine forty five into cos B thirty degree, plus है तो प्लस लगाएंगे, माइनस है तो माइनस लगा देता, प्लस है, फिर हो जाएगा cos A, cos forty five into sine thirty degree. चलिए तो वैल्यू पुट करते हैं सबकी। साइन फोर्टी फाइव टेबल से देखें, है ना, वैसे याद हो जानी चाहिए, one by root two into cos thirty, cos thirty की वैल्यू टेबल से देखें root three by two, root three by two plus cos forty five, cos forty five sine forty five same होता है, one by root two into sine thirty, sine thirty की value one by two, one by two. बस दोनों तरफ एलसीएम ले लें, एलसीएम लेके सॉल्व करें इसको, तो एलसीएम आ जाएगा अपना टू रूट टू, क्या आ जाएगा टू रूट टू, इधर भी टू रूट टू, इधर भी टू रूट टू है, यहाँ बचेगा रूट थ्री, यहाँ बचेगा वन, तो क्या आ जाएगा रूट थ्री प्लस वन। तो ये अपना आंसर आ चुका है। साइन सेवेंटी फाइव की जो वैल्यू होती है होती है root three plus one divide by two root two, जब मिला तो टू रूट टू, ठीक है। तो root three plus one divide by two root two जो है वो अपनी इसकी वैल्यू आ जाएगी साइन सेवेंटी फाइव की। ऐसे आप कॉस के भी निकाल सकते हो और टेन के भी निकाल सकते हैं इस सेम इसी प्रोसेस से। तो आपका ये होमवर्क है कि आप कॉस और टेन की वैल्यू सेवेंटी फाइव पे निकालें, है ना, और इस पे कमेंट में इसको जो है मैसेज जरूर कर दें ताकि आपको उसका रिप्लाई मिल जाए, ठीक है। अब मैं और भी कुछ एंगल्स अपन निकाल सकते हैं, जैसे कौन-कौन से देखते हैं। हम्म, साइन फिफ्टीन डिग्री, चलो साइन फिफ्टीन निकालते, कॉस फिफ्टीन निकालते हैं कि कॉस वाला फॉर्मूला भी आपको काम में लेना आ जाए। कॉस फिफ्टीन निकालते हैं, अब ये सेवेंटी फाइव तो अपन निकाल लेंगे, फोर्टी और थर्टी में ब्रेक करना है, फिफ्टीन डिग्री निकालना है मुझे इस बार। चलो ठीक है, फिफ्टीन डिग्री निकालना है। और फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू इस टेबल में तो नहीं है, पर फिफ्टीन डिग्री क्या कुछ ऐसे दो, अ, एंगल से मिल सकता है क्या, प्लस या माइनस करने से, जो मुझे, अ, तुम्हें ढूंढना पड़ेगा। हाँ, फोर्टी फाइव थर्टी, फिर से वही काम आ गया, फोर्टी फाइव थर्टी, फोर्टी फाइव और थर्टी जो है, अ, उनको अगर मैं माइनस कर दूं तो काम बन जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा, आराम से काम बन गया। क्या बन गया कि कॉस 45 माइनस थर्टी डिग्री भी तो मेरा फिफ्टीन ही होता है, और अगर ये फिफ्टीन होता है तो ये वाला ही फॉर्मूला लग गया, कौन सा वाला, ए माइनस बी वाला, कॉस ए माइनस बी, ये रहा मेरा ए, ये रहा मेरा B, cos A minus B formula लग गया। कॉस ए माइनस बी क्या बोलता है, कॉस 45 माइनस थर्टी बोलेगा, cos A cos B minus, नहीं अगर माइनस है तो वहां प्लस आएगा, cos A cos B plus sine A sine B, तो कर लेते हैं cos 45 cos 30 degree plus sine 45 sine 30 degree, बस वैल्यू पुट करें तो one by root two into cos thirty की value root three by two plus sine forty five one by root two into sine thirty की वैल्यू वन बाई टू, कितना आ जाएगा एलसीएम टू रूट टू, और यहाँ बचेगा रूट थ्री प्लस वन। अरे सर ये क्या हो गया, पहले वाली वैल्यू भी जो आई थी 75 पे साइन की वो root three plus one divide by two root two आई थी, और इस बार कॉस 15 निकाला वो भी सेम वैल्यू आ गई। बिल्कुल आ सकती है, क्यों नहीं आ सकती, है ना। साइन की वैल्यू वन बाई टू है, कॉस में भी तो वन बाई टू आ ही सकता है, आ ही रहा है, अलग एंगल डिफरेंट है, आ सकता है। 75 है, इधर 15 है, ठीक है। अभी, अभी मैं कुछ ऐसी चीज बताऊंगा तो आपको बताएगा साइन और कॉस में क्या रिलेशन है। साइन 90 माइनस थीटा या 90 प्लस थीटा जो होता है वो कॉस थीटा ही होता है। अभी एस रूल में आपको ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये 15 डिग्री ऐसा निकाल सकते हैं अपन, तो आप साइन की और टेन की 15 डिग्री वैल्यू निकाल के भी कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप डाल सकते हैं, ठीक है। आपका चेक कर लिया जाएगा आंसर। चलिए, तो ये थे कुछ पर्टिकुलर एंगल्स, और ये 75 और 15 वाला जो है वो पर्टिकुलर इन्हीं से निकाला जाता है, ये ध्यान रखना है, है ना। तो अपन इसकी हेल्प से आराम से निकाल लेंगे। चलिए फिर कुछ और इंपॉर्टेंट एंगल्स की बात करते हैं, है ना, इसको रफ करते हैं और, और कुछ इंपॉर्टेंट एंगल की बात करते हैं। दो इंपॉर्टेंट एंगल जो है वो है 37 और 53, इनकी बात कर लेते हैं क्योंकि ये भी आपको PHYSICS में बहुत परेशान करेंगे। बार बार जो है बहुत सारे एंगल्स में आपको 37 और 53 एंगल आ जाएंगे और आप सोचेंगे यार ये तो यार टेबल में था ही नहीं, सर ने पढ़ाया ही नहीं, तो इसलिए इसकी इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। साइन 37 और साइन 53, उसके अलावा अगर इन दोनों की वैल्यू पता चल गई तो आप बाकी के जो 5 रेशियोज बचे हुए हैं जिसमें cos, tan, cot, sec, cosec, वो तो निकाल ही लोगे, ठीक है ना। तो इसकी वैल्यू निकाल, इसकी वैल्यू निकालने के लिए आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल की हेल्प पड़ेगी, जिसका जो थ्री फोर और फाइव जो है इनकी साइड है। थ्री फोर फाइव वाला एक right angle triangle, three four five जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल का एक ट्रिपलेट भी होता है, इनमें रिलेशन होता है थ्री फोर फाइव। इसकी हेल्प से इसकी वैल्यू हमेशा निकालनी है थर्टी सेवन और फिफ्टी थ्री की। देखो ये एंगल तो नाइन्टी है ही, तो बचे दो एंगल और इन दोनों का सम भी नाइन्टी ही होगा क्योंकि एक ट्रायंगल है, तीनों एंगल का सम वन एटी होना चाहिए, एक नाइन्टी है तो इन दोनों का सम नाइन्टी बचा, तो नाइन्टी बचा तो मुझे यहां से दिख रहा है कि यार इन दोनों का सम भी तो नाइन्टी ही है, थर्टी सेवन और फिफ्टी ऐड करो तो नाइन्टी आएगा, तो मतलब इन दोनों में से एक फिफ्टी थ्री होगा और एक थर्टी सेवन होगा। कौन सा फिफ्टी थ्री है कौन सा थर्टी सेवन वो अब देखना जरूरी है, ठीक है। चलिए अब ये परपेंडिकुलर बड़ा है, ये परपेंडिकुलर बड़ा है, अगर ये एंगल बात करूंगा तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा। एंगल के सामने वाला जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है हमेशा। अगर मैं इस एंगल की बात करूंगा तो उसके लिए ये परपेंडिकुलर है, इस एंगल की बात करूंगा इस एंगल के सामने वाला मतलब ये परपेंडिकुलर है। तो बड़ा परपेंडिकुलर मतलब बड़ा एंगल, बड़ा परपेंडिकुलर मतलब बड़ा एंगल। फोर बड़ा है थ्री से, तो फोर बड़ा है मतलब फोर जो जिस एंगल का परपेंडिकुलर वो एंगल बड़ा होना चाहिए। इन दोनों में से बड़ा कौन है, फिफ्टी थ्री, तो ये फिफ्टी थ्री है और ये थर्टी सेवन है। बड़ा परपेंडिकुलर बड़ा एंगल, बड़ा कौन है, फोर बड़ा है, तो फोर बड़ा है तो फोर किसका परपेंडिकुलर है, इस एंगल का, तो ये एंगल बड़ा होना चाहिए। छोटा परपेंडिकुलर छोटा एंगल, छोटा परपेंडिकुलर कौन सा, थ्री है इस एंगल के लिए, तो ये एंगल थर्टी सेवन होना चाहिए। बस हो गया काम खत्म। साइन थर्टी सेवन, ये रहा थर्टी सेवन। साइन थीटा होता है किस किन दो साइड का ratio, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular. तो थर्टी सेवन एंगल के लिए देखना है परपेंडिकुलर कौन है, हाइपोटेंस कौन है। तो इसकी बात करो, इसकी बात करो, हाइपोटेंस तो फाइव ही है हमेशा, बड़े वाली साइड होती है, ये आपस में चेंज होते रहते हैं, ये डिपेंड करता है एंगल के ऊपर, है ना। अगर थर्टी सेवन लोगे तो परपेंडिकुलर थ्री हो जाएगा, फिफ्टी थ्री एंगल लोगे तो परपेंडिकुलर फोर हो जाएगा। एंगल के सामने वाला हमेशा जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर, और एंगल जिस साइड पे बना हुआ वो होता है बेस होता है। थर्टी सेवन के लिए परपेंडिकुलर है थ्री, हाइपोटेंस फाइव, तो क्या आंसर आ जाएगा three by five. Sine fifty three, तो ये रहा फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री के लिए परपेंडिकुलर फोर है और हाइपोटेंस तो फाइव ही है, तो आंसर क्या आ जाएगा फोर बाय फाइव। बस ये आ गया, इन दो की वैल्यू आ गई। ऐसे आप कॉस भी निकाल सकते हो, टेन भी निकाल सकते हो, सेक जो चाहिए वो आप निकाल सकते हो। एक और निकाल बता देता हूं, tan thirty seven, tan theta होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, थर्टी सेवन ये रहा, परपेंडिकुलर है थ्री, बेस है फोर, थर्टी सेवन जिस साइड पे बना हुआ वो हो गया बेस, इसके सामने वाला थ्री, तो क्या हो जाएगा three by four. Tan fifty three, fifty three के लिए परपेंडिकुलर फोर है, बेस थ्री है, फोर बाय थ्री, आराम से निकाला जा सकता है। तो ये दो एंगल याद रखना, थर्टी सेवन फिफ्टी थ्री निकालते किससे हैं, right angle three four three four five वाला राइट एंगल से निकाली जाती है। इसकी वैल्यू हमेशा साइड्स देख लेंगे किस एंगल की बात कर रहे हैं, उसके लिए परपेंडिकुलर कौन सा है, बेस कौन सा है, हाइपोटेनस कौन सा है, उसके लिए उनकी जो रेशियोज पढ़े, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़े थे उनकी हेल्प से उनका रेशियो लेके कर सकते हैं, ठीक है, ओके।
कुछ और ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलेज हैं उनकी बात कर लेते हैं। वो है टू थीटा के फॉर्मूले। तो एक होता है साइन टू थीटा और cos two theta, double angle के फॉर्मूले, एंगल का डबल टू थीटा है, sine two theta, sine square theta नहीं है, साइन टू थीटा। इस, इसका फॉर्मूला होता है two sine theta cos theta, two sine theta into cos theta, तीनों मल्टीप्लाई में two into sine theta into cos theta. और कॉस टू थीटा के तीन फॉर्मूले आते हैं। एक तो फॉर्मूला आता है cos square theta minus sine square theta, एक फॉर्मूला आएगा आपका two cos square theta minus one, एक आएगा one minus two sine square theta. ये तीन फॉर्मूले जो हैं इसके अपने बनते हैं, जिसमें से ये वाला और ये वाला बहुत काम का है, क्योंकि ये भी कॉस टू थीटा के फॉर्मूला है, ये भी कॉस टू थीटा के फॉर्मूला है। ये काम का इसलिए क्योंकि यहाँ से आप कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर की वैल्यू निकाल सकते हैं in terms of cos two theta और साइन थीटा, और सिंगल पावर में, यहाँ पे पावर वन है और यहाँ पावर टू है। तो ये हेल्प जो आपको होगा, आपको इंटीग्रेशन में बहुत हेल्प करेगा। इंटीग्रेशन भी अपना मैथमेटिक्स के एक पार्ट है जो आगे के लेक्चर में कवर होने वाला है, ठीक है, उसको अपन कवर करेंगे। तो उसमें अपन निकालेंगे। तो अगर मैं यहाँ से कॉस स्क्वायर की वैल्यू निकालूं, अगर यहाँ से क्या है कॉस स्क्वायर निकालूं, तो ये वन को मुझे इधर भेजना पड़ेगा, तो ये क्या बचेगा two cos square theta equal to one plus cos two theta. तो कॉस स्क्वायर थीटा जो हो जाएगा वो हो जाएगा one plus cos two theta divide by two. ऐसे साइन स्क्वायर निकाल सकते हो, साइन स्क्वायर को इस तरफ भेजना पड़ेगा, कॉस टू थीटा इधर, इधर इस तरफ लाना पड़ेगा, तो साइन स्क्वायर की वैल्यू जो निकल के आ जाएगी वो आ जाएगी साइन स्क्वायर थीटा जो निकल के आएगा वो आएगा, इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, तो ये आ जाएगा one minus cos two theta upon two. ये वैल्यू कहाँ काम आएगी, ये आपकी काम आएगी इंटीग्रेशन के अंदर, जहां पे आपको साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, तो वो डायरेक्ट नहीं होगा, वो इसकी हेल्प से होगा। तो वो जब टॉपिक वो आएगा तो वहां पे मैं फिर से इसका जिक्र करूंगा, ये फॉर्मूला वापस से वहां पे आपको लिख के दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रिलेशन एक डबल एंगल का, साइन का और कॉस का, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है A S T C rule, जिसमें अपन पर्टिकुलर किसी भी एंगल के लिए, जैसे साइन, अ, नाइन्टी के जो मल्टीपल्स है, है ना, उनके टर्म में अगर कोई एंगल लिखा है तो उसको कैसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो निकालते हैं। जैसे मुझे sine thirty five, अ, वन थर्टी फाइव की वैल्यू निकालनी है, साइन वन फिफ्टी की वैल्यू निकालनी है, कॉस थ्री हंड्रेड की वैल्यू निकालनी है, फोर ट्वेंटी की वैल्यू निकालनी है, टू सेवेंटी की वैल्यू निकालनी है, तो ये सब जो है वो कैसे कैसे निकालेंगे इसकी बात करते हैं। तो जो रूल आता है वो है A S T C rule, इसकी बात करते हैं। रूल का नाम है A S T C rule. क्या मतलब ए एस टी सी का, उसकी बात कर लेते हैं। A S T C rule simple सा है, Zero degree, ninety degree, one eighty degree, two seventy degree, फिर वापस आ गया थ्री सिक्सटी डिग्री, और इस, इस तरीके से चलता रहेगा। जीरो के नाइन्टी ऐड किया, नाइन्टी ऐड किया, नाइन्टी ऐड किया, नाइन्टी ऐड किया, इस तरीके से चलता रहेगा, ठीक है। या लिख दिया मैंने A, A S T C, after school to college, S T C का शॉर्ट फॉर्म याद रखने का, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज या ऐड शुगर टू कॉफी, एस जिससे याद रखना वो आप याद कर सकते हैं। ए का मतलब है ऑल, तो जीरो से नाइन्टी डिग्री के अंदर, यहां से जीरो से नाइन्टी के एंगल सारे इसके अंदर आएंगे, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी, नाइन्टी से छोटे एंगल सारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ये अपना फर्स्ट क्वाड्रेंट है, first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जीरो से नाइन्टी के अंदर सारे ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव, सारे एंगल्स पॉजिटिव वैल्यू देते हैं। अभी मैंने टेबल भी बनाई थी, उसमें एक भी नेगेटिव वैल्यू नहीं थी, जीरो से नाइन्टी की ही टेबल थी वो, जीरो, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी, नाइन्टी, तो उसमें आपने देखा एक भी नेगेटिव वैल्यू नहीं थी, माइनस में कोई भी वैल्यू नहीं थी, सब पॉजिटिव होते थे, ऑल पॉजिटिव। सिक्स रेशियो जो है अपने सारे सिक्स रेशियोज की वैल्यू इन जीरो से नाइन्टी के लिए सब पॉजिटिव होते हैं। अब बात करते हैं नाइन्टी से वन एटी की जो वैल्यूज है, जो एंगल्स है, उनके लिए सिक्स में से कौन-कौन जो है पॉजिटिव वैल्यू देगा और कौन-कौन नेगेटिव देगा, उनकी बात करना। <clears throat> एस का मतलब होता है साइन, साइन थीटा और साइन का रेसिप्रोकल होता है कॉसेक थीटा। तो साइन थीटा और कॉसेक थीटा जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में नाइन्टी से वन एटी के बीच में पॉजिटिव वैल्यू देंगे। उसके अलावा चार जो बचे कॉस, टेन, कॉट और सेक, ये चारों नेगेटिव वैल्यू देंगे, ठीक है। टी मीन्स टेन थीटा और टेन का रेसिप्रोकल कॉट थीटा, तो टेन थीटा और कॉट थीटा जो है वन एटी से टू सेवेंटी के बीच में आपको पॉजिटिव वैल्यू देंगे। उसके अलावा साइन, कॉस, सेक और कॉसेक इस थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर वन एटी से टू सेवेंटी के बीच में नेगेटिव वैल्यू देंगे। सी से कॉस, कॉस थीटा और उसका रेसिप्रोकल कॉट, अ, सेक थीटा, ये दोनों जो है वो आपको टू सेवेंटी से थ्री सिक्सटी के बीच में पॉजिटिव वैल्यू देंगे। उसके अलावा ये चार रेशियो जो बचे वो इसमें फोर्थ क्वाड्रेंट में आपको नेगेटिव वैल्यू देंगे, ठीक है। तो ये तो अपन ने देख लिया कि कौन सा पॉजिटिव होगा, कौन सा नेगेटिव होगा, किस, किसके अंदर कौन सा पॉजिटिव, किसके अंदर कौन सा नेगेटिव होगा, वो बात करें। अब ये कहाँ पे यूज होगा तो अब देखते हैं। तो जैसे मैंने लिखा साइन, अंदर जो है वो कुछ एंगल है। अब एंगल जो है वो किस फॉर्म में है, ये कुछ ऐ-, ऐसा फॉर्मेट है, N pi by two plus minus theta, इस फॉर्मेट में sine N pi by two plus minus theta. N यहां पे वन टू थ्री फोर कोई भी आपके नेचुरल नंबर है, पाई बाय टू नाइन्टी डिग्री, मतलब ये एन जो नाइन्टी का मल्टीपल हुआ, एन अगर वन रखूंगा तो दिया गया वन इंटू नाइन्टी नाइन्टी हो गया, टू रखूंगा तो नाइन्टी टू जा वन एटी हो गया, थ्री रखूंगा तो टू सेवेंटी, फोर रखूंगा तो थ्री सिक्सटी, मतलब एन अगर इवन है तो 90 का इवन मल्टीपल आ रहा है, ऑड है तो 90 का ऑड मल्टीपल आ रहा है, ठीक है। और साथ में कुछ 90 के साथ में कुछ प्लस माइनस थीटा हो रहा है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या होगी वो बात करनी है अभी, ठीक है। चलो, तो इसके लिए लिखना है कि एन अगर इवन है और एन अगर ऑड है तो क्या क्या वैल्यू आएगी। तो एन अगर पहली बात की केस नंबर वन, एन अगर इवन है, इवन मतलब टू फोर सिक्स एट, तो अगर एन यहाँ पे अगर इवन रखता हूं तो यहाँ पे जैसे टू रखा या टू का कोई भी मल्टीपल होगा तो नीचे वाला टू कट जाएगा। नाइन्टी का इवन मतलब क्या आएगा, मतलब zero, one eighty, three sixty, है ना, इस तरीके से इवन मल्टीपल आएगा तो नीचे वाला टू कट जाएगा, टू रखूंगा टू से टू कट जाएगा, पाई बचेगा, मतलब टू आएगा ही नहीं, पाई बाय टू वाला टर्म नहीं आएगा, टू नीचे से कट जाएगा। टू कैसे कट जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपका साइन मान लिया फोर है इंटू पाई बाय टू, तो टू से टू कट गया ना, ये टू पाई बचा। तो नाइन्टी का जब इवन मल्टीपल होगा तो क्या होगा, यहाँ पे नाइन्टी का इवन मल्टीपल होगा तो क्या लिखूंगा मैं यहाँ पे, फंक्शन नॉट चेंज। क्या लिखा मैंने, function not change, function change नहीं हो। कौन सा फंक्शन, जो यहाँ पे अगर साइन है तो साइन ही रहेगा अंदर, आंसर भी साइन ही आएगा, कॉस है तो कॉस ही रहेगा, टेन है तो टेन ही रहेगा, फंक्शन चेंज नहीं होगा कब, जब एन अगर इवन है, यहाँ पे अंदर जो है नाइन्टी का इवन मल्टीपल है, zero, one eighty, three sixty. Second, N अगर ऑड है तो क्या होगा, फंक्शन चेंज होगा, function will change, function change हो जाएगा अगर ऑड हुआ तो। ऑड मतलब नाइन्टी का मतलब one three five seven, ninety, ninety, two seventy, है ना, इस तरीके से एंगल हुए तो आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। इसको अपन एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मैंने लिया आ, साइन कर लेते हैं पहले, एग्जांपल नंबर वन, साइन 135 डिग्री की वैल्यू मुझे निकालनी है, साइन 135 की वैल्यू क्या आने वाली है, ठीक है, निकाल के देखते हैं। तो 135 की वैल्यू टेबल में है नहीं, पर इसको अगर मैं कुछ इस फॉर्म में लिखूं, 90 का मल्टीपल प्लस माइनस कुछ थीटा हो जाए तो काम बन जाएगा। इसको मैं ये भी लिख सकता हूं equal to sine 90 plus 45, 90 plus 45 जो होता है मेरा 135 हो जाता है, आराम से सॉल्व कर सकता हूं, ठीक है। इसको मैं साइन ए प्लस बी के फॉर्मूले से भी कर सकता हूं, पर ए प्लस बी के फॉर्मूले से हर एक एंगल नहीं होगा, कुछ कुछ एंगल्स हो सकते हैं, है ना। 90 से और बड़े हो गए, जैसे यहाँ पर लिख दिया थ्री हंड्रेड, तो आप कैसे करोगे, है ना, इसलिए ये मेथड आना जरूरी है ए एस टी वाला, ठीक है। तो 90 प्लस 45 आ गया, तो यहाँ पे ये स्टार्टिंग वाला पॉइंट 90 है जो कि ये वाला है, बीच में यहाँ पे प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, तो वहाँ पे प्लस है माइनस भी हो सकता है, तो ये प्लस है और थीटा है, तो यहाँ थीटा की वैल्यू क्या है, 45 है, थीटा की वैल्यू 45 है और आगे 90 का मल्टीपल है, तो 90 का इवन है या ऑड मल्टीपल है, तो 90 आया तो 91 जाई तो आया होगा, 91 जा 90, तो यहाँ पे एन की वैल्यू 1 है, इस केस में एन की वैल्यू 1 है, इसलिए यहाँ पे 90। अगर यहाँ 180 आता तो एन की वैल्यू 2 होती, 92 जा 180 होता है, है ना, 90 का इवन मल्टीपल होता है, यहाँ पे ऑड मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल है तो मैंने क्या बोला फंक्शन चेंज होगा। अब फंक्शन चेंज होगा तो किसमें होगा, फंक्शन चेंज होगा तो किसमें चेंज होगा, तो किसमें चेंज होगा देख लेते हैं। तो साइन जो है, साइन थीटा चेंज हो जाता है कॉस में, साइन हो जाएगा कॉस में चेंज, और या फिर कॉस वापस साइन में चेंज, साइन कॉस में, कॉस साइन में चेंज हो जाते हैं। टेन थीटा या टेन जो है वो कॉट में और कॉट वापस जो है टेन में चेंज हो जाता है, ये है ना, ये मैं ऑड वाले केस में बात कर रहा हूँ। और सेक जो है वो कॉसेक में और कॉसेक जो है वो सेक में चेंज हो जाते हैं, सेक कॉसेक में और कॉसेक सेक में चेंज हो जाते हैं, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा, तो इसका आंसर निकालते हैं। तो साइन 90 प्लस 45, तो मुझे बस क्या देखनी है यहाँ पे, यहाँ पे एक तो चीज देखनी है कि साइन क्या आएगा, साइन मतलब सिंबल प्लस आएगा या माइनस आएगा, एक चीज वो देखनी है और एक देखनी है फंक्शन चेंज होगा कि नहीं होगा, बस ये चीज देखनी है मुझे, ठीक है। एक चीज देखनी है फंक्शन चेंज होगा या नहीं होगा, और एक देखना है कि कौन, कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है तो उसके साथ पॉजिटिव आएगी या नेगेटिव वैल्यू आएगी, वो देखनी, दो चीजें नोट करनी है। चलो पहले तो मैं देख लेता हूँ फंक्शन चेंज होगा कि नहीं होगा। तो साइन 90 प्लस 45 है, ये 90 का ऑड मल्टीपल है, 91 जा 90 है, एन की वैल्यू 1 है, ऑड मल्टीपल है, फंक्शन चेंज होगा। तो साइन किसमें चेंज होता है, साइन होता है कॉस में चेंज, तो यहाँ पर जाएगा कॉस थीटा कॉस 45। तो sine n pi by two plus में थीटा जो होता है वो होता है आपका कुछ यहाँ फंक्शन, जैसे यहाँ पे ये कुछ फंक्शन आएगा और ये थीटा जो आएगा वो कौन सा आएगा, अगर ये कॉस भी आ सकता है और साइन भी आ सकता है। थीटा जो आएगा ये वाला थीटा ही यहाँ पे पुट किया जाता है उस फंक्शन के अंदर। तो यहाँ पे जो एंगल ये थीटा जो है मेरा ये है, तो थीटा की वैल्यू आ गई कॉस 45, और आगे सिंबल क्या आएगा, प्लस और माइनस आएगा, उसके लिए मैं लगा देता हूँ एस रूल। 90 प्लस 45, 90 से बड़ी वैल्यू है, तो 90 से बड़ी वैल्यू मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में आ रही है, है ना, 135 तो इसमें आएगा, 90 से 180 की वैल्यू सेकंड क्वाड्रेंट में आएगी। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन तो पॉजिटिव होता है, साइन तो पॉजिटिव होता है मतलब प्लस ही आएगा, कितना आएगा, कॉस 40 की वैल्यू क्या होती है, वन बाय रूट टू, तो साइन 135 भी जो होता है वन बाय रूट टू ही वैल्यू देता है। एक और लेते हैं सेकंड एग्जाम्पल, कॉस 150 डिग्री, 150 निकालना है, ओके निकाल सकते हैं, इसको मैं देख सकता हूं कॉस 90 प्लस 60 डिग्री, इसको मैं दो तरीके से निकाल सकता हूं, दोनों सेम आएगा, इसको दो तरीके से कर सकते हैं, 90 प्लस 90 प्लस 60 डिग्री भी लिख सकते हैं और 180 माइनस 30 भी तो लिख सकता हूं, 180 माइनस 30 भी 150 ही होता है, दोनों तरीके से करके बताऊंगा, आंसर सेम आएगा। तो कॉस 90 प्लस 60 डिग्री करते हैं, चलो, तो 90 वन जा नाइन्टी होता है, ऑड मल्टीपल है, फंक्शन चेंज होगा, किसमें चेंज होगा, साइन में, sine sixty degree sine theta, cos ninety plus theta sine theta हो जाता है, ठीक है। और क्या आएगी वैल्यू, और सिंबल क्या आएगा, सिंबल के लिए देखते हैं एस रूल, तो कॉस है नाइन्टी प्लस थीटा मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस तो नेगेटिव होता है तो माइनस का आएगा, तो माइनस कॉस सिक्सटी होता है रूट, साइन सिक्सटी होता है root three by two, answer ये आएगा। इसको अगर मैं इससे करता कॉस वन फिफ्टी को मैं लिखता वन एटी माइनस थर्टी, तो भी आंसर वही आता, वन एटी माइनस थीटा, ठीक है, ये चीज। तो कॉस वन एटी है, वन एटी क्या है, इवन है, ऑड मल्टीपल है, इवन मल्टीपल है, क्योंकि नाइन्टी टू जा वन एटी होता है, टू जो है वो आपका इवन मल्टीपल है, इसलिए फंक्शन चेंज नहीं होगा, तो कॉस का कॉस ही रहेगा, तो कॉस थीटा ही रहेगा, कॉस थर्टी। अब सिंबल प्लस आएगा माइनस आएगा देख लेते हैं, तो कॉस वन एटी माइनस थर्टी, वन एटी से कम वैल्यू है, कौन सा क्वाड्रेंट में, सेकंड में, सेकंड में ये माइनस होता है, माइनस कॉस थर्टी वैल्यू होती है root three by two, same answer आया, सेम ही आएगा, किस तरीके से करो तरीका सही है, ठीक है। तो मैं एक टेबल ऐसी लिख देता हूँ कि है ना कि कौन सा फंक्शन किस में चेंज होगा, वो मैं एक आपके टेबल के फॉर्म लिख देता हूँ, क्योंकि आप कंफ्यूज हो रहे हो कि कब ये जो है वो कॉस थीटा लेना, कब साइन लेना है, तो मैं एक आपको एक टेबल बना के यहाँ दे देता हूँ, है ना, ताकि आपको आसानी हो जाए। और वैसे तो आपको लर्न करनी है और उसके अलावा ये प्रैक्टिस करोगे तो आप सीख ही जाओगे। तो कुछ एग्जाम्पल तो मैंने करवा दिए, पर एक मैं आपको फॉर्मेट बना के दे देता हूँ। जैसे यहाँ लिखा मैंने sine pi by two plus theta आपका जो होता है वो होता है नाइन्टी है, कॉस हो cos theta, sine pi by two minus theta तो नाइन्टी, जब ये नाइन्टी का आएगा, नीचे आपको टू दिखे नाइन्टी का और मल्टीपल दिखे तो आपका फंक्शन चेंज होगा, साइन हो जाएगा कॉस में चेंज, कॉस थीटा ही आएगा, बस सिंबल क्या आएगा pi by two minus theta, मतलब कौन से क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, नाइन्टी में से कुछ माइनस हो रहा है, दोनों में प्लस ही आने वाला है, क्योंकि साइन नाइन्टी प्लस थीटा करो या माइनस करो, फर्स्ट या सेकंड क्वाड्रेंट में वैल्यू आएगी, तो साइन फर्स्ट में और सेकंड में दोनों में पॉजिटिव होता है। Sine pi plus theta, sine pi minus theta. अब ये जो है मैं नाइन्टी के लिए, वन एटी के लिए, टू सेवेंटी के लिए, थ्री सिक्सटी के लिए लिखने वाला हूँ, सिर्फ साइन की वैल्यू, कॉस के लिए, टेन के लिए आपको लिखने हैं ये सब वैल्यूज। मैं आपको नाइन्टी के लिए लिख रहा हूँ, पाई मतलब one eighty, three pi by two, two seventy और टू पाई मतलब थ्री सिक्सटी, सबके लिए लिखूंगा। साइन के लिए वैल्यू आपको कॉस और टेन के लिए आपको लिखनी है, ठीक है। देखें साइन पाई, पाई मतलब वन एटी, मतलब नीचे टू नहीं है, टू हट गया मतलब इवन मल्टीपल है, इवन मल्टीपल है मतलब फंक्शन चेंज नहीं होगा, साइन का साइन ही रहेगा, साइन थीटा ही रहेगा, sine theta sine theta.
अब सिंबल देख लेते हैं, पाई प्लस थीटा मतलब 90 से ये पाई मतलब आपका 180, 180 से बड़ी वैल्यू है, थर्ड क्वाड्रेंट में आ गया, थर्ड क्वाड्रेंट में आ गया, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन तो होता है नेगेटिव, क्योंकि सिर्फ टेन और कॉट ही पॉजिटिव होते हैं तो ये नेगेटिव हो गया। Sine pi minus theta, pi minus theta मतलब कौन सा क्वाड्रेंट है, पाई माइनस कुछ माइनस हो रहा है मतलब छोटी वैल्यू आएगी, वन एटी से कम वैल्यू आएगी सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड में ये प्लस होता है। सिंबल का ध्यान रखना है बस, है ना। ये आ गया sine three pi by two plus theta या फिर sine three pi by two minus theta करते हैं, वैल्यू रखी तो थ्री पाई बाय टू मतलब कौन सा है, पाई बाय टू तो नाइन्टी होगा, नाइन्टी का थ्री आगे मल्टीपल ऑड मल्टीपल फंक्शन चेंज होगा, किसमें चेंज होगा, कॉस में, कॉस थीटा, दोनों में कॉस थीटा कॉस थीटा आएगा क्योंकि बाद वाला जो एंगल होता है वो आ जाता है। सिंबल देख लेते हैं, थ्री पाई बाय टू मतलब three two seventy, two seventy को ही बोलते हैं three pi by two radian के अंदर। तो three by two plus theta मतलब कौन से क्वाड्रेंट में, तो sine three by two plus theta करो या माइनस थीटा करो, क्योंकि थर्ड या फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा और दोनों में साइन नेगेटिव होता है, मतलब दोनों में माइनस वैल्यू आएगी। भाई थर्ड क्वाड्रेंट में बात करो या फोर्थ क्वाड्रेंट में बात करो, साइन तो दोनों में नेगेटिव होता है, सिर्फ फर्स्ट और सेकंड में ही साइन पॉजिटिव होता है। Sine two pi plus theta, sine two pi minus theta, two pi आ गया, इवन मल्टीपल आ गया, फंक्शन चेंज नहीं होगा, साइन का साइन ही रहेगा, साइन थीटा साइन थीटा ही रहेगा। फंक्शन देख है ना, साइन देख लेते हैं, नाइन, थ्री सिक्सटी से बड़ी वैल्यू के लिए फर्स्ट क्वाड्रेंट, थ्री से छोटी वैल्यू के लिए फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ वाले में तो माइनस रहेगा और बड़ी वैल्यू के लिए प्लस रहेगा, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में जब आ जाएगा साइन पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि सभी पॉजिटिव होते हैं, साइन पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये कौन सा कब चेंज होगा कब नहीं होगा वो मैंने आपको बता दिया है ना। और एक आध एग्जाम्पल और ले लेता हूँ, ये लो कुछ कंफ्यूजन है तो। जैसे बात कर लिया अपन कॉस की बात कर लेते हैं, <clears throat> कॉस थ्री हंड्रेड है ना, और टेन, थ्री थर्टी की बात कर लेते हैं, है ना। हम्म, हम्म, चलो तो कॉस थ्री हंड्रेड की वैल्यू, तो कॉस थ्री हंड्रेड कैसे, कैसे लिख सकता हूँ मैं, कॉस, कॉस थ्री हंड्रेड लिख सकता हूँ मैं three sixty minus sixty, three sixty में से अगर सिक्सटी को माइनस कर दो थ्री हंड्रेड आ जाएगा, या फिर टू सेवेंटी प्लस थर्टी कर दो उससे भी आ जाएगा, वो आपकी इच्छा क्या कर रहे हो। थ्री सिक्सटी नाइन्टी फोर जा आता है, नाइन्टी फोर जा three sixty, even multiple, even multiple function change नहीं होगा, कॉस का कॉस ही रहेगा, तो कॉस सिक्सटी। सिंबल देख लेते हैं, थ्री सिक्सटी माइनस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है, थ्री सिक्सटी माइनस थीटा मतलब थ्री सिक्सटी कुछ कम हो रहा है, थ्री सिक्सटी में कुछ कम करोगे तो फोर्थ क्वाड्रेंट आएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है प्लस वैल्यू आएगा। कॉस सिक्सटी वैल्यू क्या होती है, कॉस सिक्सटी वैल्यू होती है वन बाई टू, ये रहा, तो कॉस थ्री हंड्रेड की वैल्यू वन बाई टू होती है। टेन थ्री थर्टी इसको भी लिख सकते हैं, Tan 360 minus thirty degree करोगे तो 330 आ जाएगा। 360 इवन मल्टीपल, फंक्शन चेंज नहीं होगा, तो टेन का टेन रहेगा तो टेन थर्टी डिग्री। सिंबल देख लेते हैं, 360 माइनस थर्टी, फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ में टेन नेगेटिव होता है, माइनस का आएगा, माइनस का टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री, ये वैल्यू आ गई। तो बस इस तरीके से अपन को करना है, इस तरीके से अपन को ये जो जो मैंने एंगल लिखे हैं उसके लिए मैंने कॉस थ्री हंड्रेड निकालो तो आप साइन थ्री हंड्रेड निकालो, टेन थ्री हंड्रेड निकालो, मैंने टेन थ्री थर्टी निकाला तो आप साइन, अ, थ्री थर्टी निकालो, कॉस थ्री थर्टी निकालो, तो ऐसे ऐसे आप प्रैक्टिस करो। ये रूल याद रखो, रूल ये वाला काम आएगा साइन देखने के लिए, आगे सिंबल क्या आएगा और चेंज होगा कि नहीं होगा उसके लिए आपका फंक्शन ये ध्यान रखना है कि जब ऑड मल्टीपल है या फिर इवन मल्टीपल, इवन होगा तो फंक्शन सेम रहेगा, साइन का साइन ही रहेगा, और अगर ऑड मल्टीपल हुआ तो साइन कॉस में या कॉस साइन में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसी के साथ जो है आपका ट्रिग्नोमेट्री जो है बेसिक इतनी है। अगर ये आपको इतना पता तो आप ट्रिग्नोमेट्री में कभी नहीं अटकोगे, और आपका फिजिक्स में ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपका कभी अटकेगी नहीं, आपका सॉल्व हो जाएगी आपसे। इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, टेबल लर्न करनी पड़ेगी, और ये जो जितने भी रूल्स है वो आपको याद होने चाहिए, ठीक है। Thank you so much.